नमस्कार, स्वागत है आपका News World India में। आपके साथ मैं हूं parul tyagi और आप देख रहे हैं हमारा खास show good morning india. Good morning india में खबरों का रुख कर लेते हैं। एक तरफ दिल्ली में नवजोत सिंह सिद्धू पार्टी के बड़े नेताओं से मुलाकात कर रहे हैं, तो वहीं दूसरी तरफ चंडीगढ़ में मुख्यमंत्री कैप्टन अमरिंदर सिंह भी बैठकों का दौर शुरू कर रहे हैं। इसी कड़ी में कैप्टन अमरिंदर सिंह ने गुरुवार को अपने समर्थक नेताओं और विधायकों को फार्म हाउस पर लंच के लिए बुलाया है। लंच डिप्लोमेसी के तहत कैप्टन अमरिंदर सिंह आंकलन करने की कोशिश कर रहे हैं कि अगर नवजोत सिंह सिद्धू को कोई बड़ी जिम्मेदारी कांग्रेस आलाकमान के द्वारा दी जाती है तो ऐसे में उनके हक में कौन-कौन नेता खड़े हो सकते हैं। सूत्रों के मुताबिक कैप्टन अमरिंदर सिंह नहीं चाहते हैं कि नवजोत सिंह सिद्धू को किसी भी हाल में कोई भी बड़ी जिम्मेदारी कांग्रेस आलाकमान द्वारा पंजाब में दी जाए। सूत्रों के मुताबिक पंजाब कांग्रेस में मचे घमासान के बीच नवजोत सिंह सिद्धू को पार्टी में अहम जिम्मेदारी मिल सकती है। प्रियंका गांधी से मुलाकात के बाद सिद्धू उनके बताए फॉर्मूले पर राजी हो गए हैं। कांग्रेस पार्टी सिद्धू को दी जाने वाली अहम जिम्मेदारी को लेकर अगले 48 घंटे के अंदर प्रेस कॉन्फ्रेंस करेगी। वहीं नवजोत सिंह सिद्धू ने प्रियंका गांधी से मिलने के बाद देर शाम राहुल गांधी से मुलाकात की। दोनों नेताओं के बीच करीब एक घंटे तक बातचीत चली। सुरक्षा बलों और आतंकियों के बीच हुए एनकाउंटर में एक और आतंकी मार गिराया गया है। इस एनकाउंटर में सुरक्षा बलों ने कुल तीन आतंकियों का सफाया कर दिया है। बता दें दो जवान भी इसमें घायल हुए हैं। कुलगांव के चिमेर क्षेत्र में बुधवार शाम को सुरक्षा बलों और आतंकियों के बीच एनकाउंटर शुरू हुआ, जो कई घंटों तक चला। एनकाउंटर की शुरुआत में दो आतंकी मारे गए थे। बाद में सुरक्षा बलों ने एक और आतंकी को मार गिराया। चिमेर क्षेत्र में आतंकियों की ओर से फायरिंग शुरू होने के बाद एनकाउंटर शुरू हुआ था। इस एनकाउंटर में दो जवान भी जख्मी हुए हैं। इससे पहले श्रीनगर के पारीपोरा में सुरक्षा बलों ने दो आतंकियों को ढेर कर दिया था। पारीपोरा इलाके में सोमवार से चल रहे एनकाउंटर में सुरक्षा बलों ने लश्कर कमांडर अबरार समेत दो आतंकियों को मार गिराया। आतंकी जिस घर में छिपे थे, सुरक्षा बलों ने उस घर को ही उड़ा दिया। आतंकियों के पास से दो ए के फोर्टी सेवन राइफल भी बरामद की गई हैं। भारतीय cricket टीम और फैंस के लिए एक बुरी खबर सामने आई है। दरअसल भारत के सलामी बल्लेबाज शुभमन गिल इंग्लैंड के खिलाफ पांच मैचों की टेस्ट सीरीज के शुरुआती टेस्ट से बाहर हो सकते हैं। cricket वेबसाइट क्रिकबज़ ने अपनी एक रिपोर्ट में इसकी जानकारी दी है। रिपोर्ट में बताया गया है कि टीम इंडिया के युवा सलामी बल्लेबाज शुभमन गिल इंग्लैंड के खिलाफ पहले टेस्ट में ही नहीं खेल पाएंगे। वहीं जब दूसरा टेस्ट भी मिस कर सकते हैं। इंग्लैंड से जो खबर मिल रही है उसमें बताया जा रहा है कि गिल की चोट काफी गंभीर है, हालांकि वो टीम के साथ बने रहेंगे। बता दें कि अभी भारतीय cricket टीम बोर्ड ने गिल की चोट को लेकर कोई आधिकारिक ऐलान नहीं किया है।
दिल्ली समेत उत्तर भारत से दक्षिण पश्चिम मानसून के लगातार दूर रहने के बावजूद भी जून में देश में सामान्य से 10 प्रतिशत अधिक बारिश हुई है। भारत मौसम विज्ञान विभाग ने बुधवार को ये जानकारी दी है। वर्तमान में दक्षिण पश्चिम मानसून बाड़मेर, भीलवाड़ा, धौलपुर, अलीगढ़, मेरठ, अंबाला और अमृतसर से होते हुए सुदूरवर्ती उत्तरी सीमा से गुजर रहा है। आईएमडी ने बताया कि 19 जून से मानसून में कोई प्रगति नहीं हुई है, जबकि 3 जून से 19 जून के बीच मानसून में अधिकतर प्रगति का अनुमान रहता है। दक्षिण पश्चिम मानसून दो दिन की देरी के साथ केरल में 3 जून को पहुंच गया था। आईएमडी के अनुसार राजस्थान, दिल्ली, हरियाणा और पंजाब के शेष हिस्सों में दक्षिण पश्चिम मानसून की प्रगति 7 जुलाई को होने की संभावना है। मध्य और उत्तर भारतीय मैदानी इलाकों में जबरदस्त गर्मी है और जहां तापमान भी 40 डिग्री सेल्सियस तक चला गया है। मध्य प्रायद्वीपीय और उत्तर पश्चिम भारत में मानसून अभी कमजोर है, जबकि पूर्वोत्तर भारत, बिहार और पूर्वी uttar Pradesh में भारी बारिश हो रही है। वहीं हरियाणा के मुख्यमंत्री manohar lal khattar ने बुधवार को कहा कि आंदोलनकारी किसान संघों के नए केंद्रीय कृषि कानूनों को निरस्त करने की जिद पर नहीं अड़े रहना चाहिए और सरकार से बातचीत से पहले इसे शर्त बनाने से कोई फायदा नहीं होगा। उन्होंने बताया, उन्होंने दावा किया कि केवल चुनिंदा लोग ही कृषि कानूनों का विरोध कर रहे हैं और आम किसान खुश हैं। सीएम खट्टर ने कहा कि आंदोलन कर रहे लोग वास्तव में किसान है ही नहीं, असली किसानों को कृषि कानूनों से कोई आपत्ति नहीं है, वो खुश हैं। वहीं मुख्यमंत्री ने आरोप ये भी लगाया कि कृषि कानूनों का विरोध कर रहे लोग राजनीतिक कारणों से ऐसा कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि उनकी पंजाब टीम ऐसा कर रही है क्योंकि वहां चुनाव आ रहे हैं, लेकिन हमारे राज्य में कोई चुनाव बाकी नहीं है। यहाँ राजनीतिक हथकंडे अपनाकर सरकार को बदनाम करने का एजेंडा चला रही है और कांग्रेस भी इसमें उनका साथ दे रही है। तो Good Morning India में फिलहाल के लिए इतना ही, लेकिन देश दुनिया की तमाम खबरों से जुड़े रहने के लिए आप देखते रहिए News World India.